कोरिया जिले के अंतर्गत आने वाले पटना थाना में दोहरी मौत का मामला सामने आया है, जहां एक तरफ एक नाबालिग ने अपने घर पर ही फांसी लगाकर आत्महत्या की, तो वहीं दूसरी तरफ एक नाबालिग का शव पटना थाना क्षेत्र के चंपाझर ग्राम के घुटरी टोला में बरामद हुआ है। ये दोनों मौत का मामला एक दूसरे से जुड़ा हुआ है। दोनों मृतक नाबालिग हैं और चंपाझर ग्राम के रहने वाले थे। 20 नवंबर को अमन सिंह घर से निकला और जब वापस नहीं आया तो 21 नवंबर को उसके परिजनों ने पटना थाने में गुमशुदगी की रिपोर्ट दर्ज कराई। मामले में पुलिस ने डोकेश्वर को भी पूछताछ के लिए थाने बुलाया था। उसके बाद डोकेश्वर ने भी फांसी लगाकर आत्महत्या कर ली। पुलिस दोनों मामले की जांच कर रही है।
चंपाझर निवासी जो नाबालिग बच्चा था उसका 363 कायम हुआ था 20 नवंबर को। इसी परिक्रम में जो साथी बच्चे थे जो ब्रेड बेचने का काम करते थे, उनसे पुलिस के द्वारा उनके परिजनों की उपस्थिति में पूछताछ की गई थी। और आज दिनांक 23 तारीख को जो गुम बालक था 363 जिसका कायम हुआ था नाबालिग बच्चे की, करीब 10 बजे पुलिस ने खोजबीन कर रही थी, उस दौरान उसकी बॉडी मिली है। और जो बच्चा इसमें जिसमें जो साथी बच्चा था उसने इस परिक्रम में सुसाइड कर लिया है, तो उसका भी मर्ग पंचनामा करके आगे की जांच की जा रही है।
तो अभी
इधर से मैं आ रहा था ना, तो नली में देखा उसका पैर और जूता को देखा था।
हाँ, आप लोग के साथ कौन थे? TI साहब, पासवान सर और पीछे थे, और एडिशनल मैडम भी थी साथ में,
और पीछे थे हम लोग और बाकी लोग नीचे साइड रेंग रहे थे। हाँ, नीचे तरफ रेंग रहे थे।
सब देख रहे थे साथ में, साथ ही चले थे ना आप लोग?
हाँ। नहीं, मैं इस तरफ थे और बाकी लोग उधर नीचे साइड थे।
अच्छा, मतलब वर्तमान इसी जगह पे स्पॉट पे ही थे ना वो लोग?
हाँ।